अस्सलाम वालेकुम, आदाब। कहरा की आवाम को सलाम व आदाब। एक बार फिर मुबारक हो आप लोगों को क्या उनके आपने जो इलेक्शन में जीत दर्ज कराई उसका रिज़ल्ट आज आपके सामने आ रहा है। भाजपा और कांग्रेस एक हो रही है और वहीं आज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं कहरा ब्लॉक कहरा के Sarpanches और बाकी उनके साथ जो लोग हैं। उनका कहना ठीक है, मेहराज मलिक ने बहुत सारी बातें कही हैं, घसीटने का काम करो, काला मुंह करने का काम करो, उसके पीछे एक वजह है। मेरी वीडियो को आज ज़रूर देखना और अच्छे से देखना, अच्छे से सुनना, ताकि लोगों के काम आ जाए। जिस मकसद से आपने मेहराज को चुना था वो मकसद पूरा करने का वक्त शुरू तो छः महीने पहले हुआ था, लेकिन ज़्यादा देर इनकी तानाशाही चलने नहीं देनी हमने। आप एक छोटा सा काम कर दीजिए आवाम के नाम, कहरा कॉन्स्टिट्यूंसी के नाम, जिस आवाम ने मुझे जिम्मेदारी से वोट दिया है और एक उम्मीद से वोट दिया है, उन लोगों के आज नाम आज काम सौंपने जा रहा हूँ। आज मेहराज ने थोड़ा बोल क्या दिया तो इन लोगों को बौखलाहट हो गई कि मेहराज मलिक ऐसा क्यों कह रहा है। जानना चाहते हैं ना ये लोग कि मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ। एडमिनिस्ट्रेशन से कार्रवाई की मांग कर रहे हैं, उससे पहले काला मुंह भी होगा और इनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई भी होनी है और सबूत के साथ। मैं सिर्फ बोला हूं, लेकिन इन्होंने आवाम को लूटा है। तो थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। जितने भी पंचायत के लोग हैं, दो ब्लाकों के लोग हैं, आपको मैं एक चीज बता रहा हूं। गूगल, जिनके पास एंड्रॉयड फोन है, एंड्रॉयड फोन मतलब जिस पे आप मुझे देख रहे हैं, गूगल एक एप्लीकेशन है, थोड़ा आराम के साथ मैं बोलूंगा। गूगल में जाके आप नरेगा लिखिएगा, N A R E G A. जब उसको आप सर्च करेंगे, नरेगा लिखने के बाद गूगल में जब आप सर्च करेंगे तो उसके बाद एक्ट दो हज़ार पाँच एक एम जी नरेगा क्या आएगा, नीचे तीसरे नंबर पर है। थोड़ा ध्यान से सुनना मेरी बात। बहुत सारे लोग आर टी आई करते हैं, बहुत कुछ करते हैं, इनके बारे में जानना चाहते हैं इन्होंने क्या किया है या हमारे सरपंचों ने क्या किया है, किस बात पर मेहराज मलिक बोल रहा है इनका काला मुंह करना है। आप खुद करोगे, लोग खुद करेंगे और लोगों को पूरा पूरा हक है अपने अपने जो उनके हुकूक आपसे छीने हैं उनका हिसाब लेने का पूरा अधिकार है उन लोगों को। जब आप तीसरे नंबर पे जाएंगे, गूगल के सर्च करने के बाद जब आपके पास पूरा डाटा आएगा, उसमें एक जगह पर आएगा तीसरे नंबर पे दो हज़ार पाँच एक्ट एम जी नरेगा, आप उस पर क्लिक कीजिएगा। जब आप उस पर बटन दबाएंगे तो उसके बाद आपको बहुत सारी हिंदुस्तान की स्टेटें खुलेंगी, जितनी भी स्टेट हैं उनके नाम इस साइड लेफ्ट साइड में आएंगे। आप उसको जूम करेंगे, थोड़ा मेरी बात ध्यान से सुनना, और ये काम मैं आपको दस दिन के लिए सौंप रहा हूं।
मेरी पूरी आवाम दस दिन यही काम करेगी। जो बूढ़े हैं, जो नौजवान हैं, जो पढ़े लिखे नहीं हैं, जो पढ़े लिखे हैं उन लोगों के लिए मैं काम छोड़ के जा रहा हूं, ताकि ये जो हमारे बुजुर्ग लोग हैं जिनको आज तक लूटा उनको इल्म नहीं है, आरटीआई डालने से हमारे पास रिकॉर्ड नहीं आएगा। इस तरीके से एक सिंपल तरीका बता रहा हूं। आप जब उसमें स्टेटों को देखेंगे, लेफ्ट साइड में वो स्टेटें आएंगी जिसमें जम्मू कश्मीर भी है। जब आप जम्मू कश्मीर आपको दिखेगा उस पर थोड़ा सा आपने क्लिक करना है। जब आप जम्मू कश्मीर को क्लिक करोगे उसके बाद आपको पूरे जम्मू कश्मीर के डिस्ट्रिक्ट्स दिखेंगे, जिसमें हमारा डिस्ट्रिक्ट, बदकिस्मती से हमारा डिस्ट्रिक्ट डोडा का नाम भी आएगा और गूगल में आएगा। जब डोडा आपको दिखेगा उसको भी जूम करेंगे, आप पूरे उस पेज को जूम करेंगे और डोडा को दबाएंगे। जब आप डोडा पे क्लिक करेंगे तो डोडा के बाद पूरे ब्लॉकों की लिस्ट आएगी, और जब पूरे ब्लॉकों की लिस्ट आएगी, कहरा के लोग कहरा पे क्लिक करेंगे और झक्यास के लोग झक्यास पे क्लिक करेंगे। एक काम सौंप रहा हूं और ये काम आपको पूरा करना है। और ये कह रहे हैं ना कि काला मुंह क्यों करना है, इनको पता चलना चाहिए कि अवाम को हमारी चोरी का पता चल गया है। और जब अवाम इस बारे में जानेगी तो अवाम उठ खड़ी हो जाएगी। जो जुल्म से आज तक तुम लोग सता रहे थे ना, जिस तानाशाही से, उस तानाशाही को मेराज खत्म करना चाहता है और तुम्हें नंगा करना चाहता है। बहुत सारे लोग पांच वक्त के नमाजी हैं, लेकिन उनके अकाउंट वहां आपको दिखेंगे। ये मेराज का चढ़ाया हुआ नहीं है। फोर्टीन एफसी आप देखेंगे कि किन किन लोगों के नाम है। फिफ्टींथ एफसी आप देखेंगे, सीडी पंचायत आप देखेंगे किन किन के नाम है, और मकानात आपको दिखेंगे कि किन किन को आई वाई मिले हैं। ये पूरा डाटा आप लोगों के पास होना चाहिए और हर पंचायत से, हर वार्ड से मुझे पूरा रिकॉर्ड उन लोगों का चाहिए कि किन किन लोगों ने अवाम को लूटा है। और ये काम मुझे उम्मीद है मेरी अवाम करेगी। और ये जो नमाज पढ़ने वाले लोग, पांच वक्त के नमाजी, सुबह जब फजर की नमाज पढ़ते हैं तो दोपहर तक गरीब के गले में हड्डी की तरह चुभ जाते हैं। और जब ज़ोहर की नमाज पढ़ ली तो असर तक गरीब के यहां गले में जान बनकर बैठते हैं। उसके बाद ज़ोहर, असर, मगरिब और ईशा में सुकून के साथ अपने बच्चों के साथ सो जाते हैं। तुम्हारी नींदें हराम कर रहा हूं। जिन गरीबों के खून पसीने की कमाई तुमने लूटी है उसको नंगा भी करूंगा और तुम्हें भी नंगा करने की कोशिश करूंगा। पूरी पूरी और पूरी ताकत के साथ मेराज आएगा, बेनकाब चेहरे करेगा। तुम जिन लोगों की बात कर रहे हो ना, अभी लोगों के दिलों के अंदर अभी तुम्हारा डर है, तुम्हारी प्रेस कॉन्फ्रेंस और तुम्हारे एक होने से मेराज डरने वाला नहीं है। एडमिनिस्ट्रेशन की बात कर रहे हो ना, मेराज के खिलाफ कार्रवाई करे, उससे पहले उससे पहले सबूत के साथ तुम लोगों ने जो लोगों के साथ खिलवाड़ किया है उसके खिलाफ एक एक को जेल की सलाखों के पीछे जाना तय है।
अभी तुम्हारे फोर्टीन एफसी के वो काम भी दिखेंगे। आज तक किया हुआ घोटाला वो लोग खुद देखेंगे, मुझे कहने की जरूरत नहीं है। सिर्फ गूगल में जाकर एंड्रॉइड फोन है तो सर्च कीजिए नरेगा, खाली चार पांच लफ्ज लिखने हैं और आपके पास इनका सबूत आ जाएगा। ये जो बड़े बड़े लोग खुद को बड़ा समझते हैं, हम गांव के इलाके के बड़े हैं, तुम लुटेरे हो, तुम लुटेरे हो। सीडी पंचायत का पैसा कहां है, कहारा की आवाम जानती है, और तुम कह रहे हो हम लोगों के साथ रोड पर आएंगे, तुम्हारे साथ कुत्ते भी ना आए। अरे गली के कुत्ते तुम्हारे साथ नहीं आएंगे। तुम कह क्या रहे हो, महराज के खिलाफ प्रोटेस्ट करोगे? बीस हजार यहां का वोटर है, एक आम आदमी के साथ आकर रोड पर देख लेना, एक एक आम आदमी को लाकर खड़ा कर देना कहरा में, एक आम आदमी को लाकर खड़ा कर देना झकियास में, तुम्हारे पीछे चलने वाला नहीं है, क्योंकि इस बार का गरीब जाग गया है और उसको जगाने का काम महराज कर रहा है और उसका साथ देने का काम भी महराज करेगा। तुम्हें क्या लगता है, सरपंचों को एक चेतावनी मैं दे रहा हूं, कह रहे हैं गंदी गंदी गालियां देता है, ये गाली नहीं, एक बार ध्यान से और एक बार सुन लो। जो सरपंच गरीब का पैसा खा रहा है या जो मेंबर गरीब को लूटने का काम कर रहा है, जो भी जो भी एक आदमी नहीं, जो भी गरीब के पैसे के साथ खिलवाड़ कर रहा है, जो भी गरीब के मुंह से निवाला छीन रहा है, वो अपने घर में दलाली का काम करे। एक बार फिर सुनना है ना, सुन लिया ना, जो गरीब का खून खाए उसको घर में दलाली का काम शुरू करना है, क्योंकि वहां आराम से पैसा आ जाएगा और शौक से मिलेगा। बड़ी तकलीफ होती है मेरी बात से, और यही तकलीफ महराज को तब होती है जब तुम गरीब के साथ खिलवाड़ करते हो। मेरी आवाम बागयूर है, मेरी आवाम समझदार है, वोट की ताकत तो तुमने दिखा दी है। आज भरोसा करूंगा दस दिन का टाइम मैं अपनी आवाम को दूंगा। और मेरे लोग जो वीडियो देखते हैं, लाइक करते हैं, आप अपने व्यूज भी रखिए, उसमें बताइए कि कौन लोग गलत हैं, कौन लोग सही हैं। अगर आप ये नहीं बता पाओगे तो इनकलाब की उम्मीद मत रखना, इन चोरों के दरवाजों पे ताला लगते हुए नहीं देख सकते हो। इनको घसीट घसीट कर निकालना है। इनको क्या लगता है इनके बोलने से हम खामोश नहीं होगा महराज। मुझे पांच साल के लिए अवाम ने ताकत दी है और पूरी ताकत के साथ तुम जैसे लोगों के मुंह भी बंद करूंगा। उससे पहले तुम्हारे साथ पुराना हिसाब किताब है। फिलहाल हम बीस इक्कीस का हिसाब करने जा रहे हैं कि मटेरियल का पैसा तुमने किन लोगों को दिया है। तुम्हारे पास डीडीओ पावर है ना, अवाम का पैसा तुम्हारे खाते में है, तो महराज तो पूछेगा और अवाम भी जानना चाहती है। और अवाम को अगर जानना जरूरी है तो सिंपल सा तरीका है, मोबाइल पे क्लिक करना है और नरेगा लिखकर देख लेना है। ये दिल्ली में रिकॉर्ड है, महराज के घर में रिकॉर्ड बना हुआ नहीं है।
ये दिल्ली का जो ऑनलाइन रिकॉर्ड है, मैं उस रिकॉर्ड की बात कर रहा हूं। और तुम्हारे काले कारनामे लोगों के सामने आना शुरू हो जाएंगे आज से। और मुझे पूरी उम्मीद है, जो जवान पढ़ा लिखा है, जो जवान इस वक्त बेरोजगार है, जिसको अभी भी कुचला जा रहा है, बेरोजगारी से तहस नहस कर दिया, और इन लोगों की वजह से। मैंने कहा था कि अगर गवर्नमेंट की स्कीमें हमारे यहाँ लागू हो जाएं, लोगों को मिलना शुरू हो जाएं, तो यहाँ बेरोजगारी का खात्मा यकीनन है। लेकिन जिन लोगों को हमारा पैसा जा रहा है वो लोग प्रेस कॉन्फ्रेंसें कर रहे हैं। मैंने एक सवाल और भी पूछा है, उन सरपंचों को बता दो, फिलहाल तो नमाज पढ़ना बंद कर दो, जो हराम की कमाई खा रहा है वो नमाज नहीं पढ़ सकता है, उससे धोखा दूसरों को लग रहा है। ऐसी नमाज उसको जरूरत, जब मेराज तुम्हारी नमाजों को नहीं मानता है तो ऊपर वाला तुम्हारी नमाज नहीं मानेगा। आप समझ रहे हैं मेरी बात? और अवाम और यूथ, जिन लोगों को शौक है, इनका डाटा आप देख सकते हो, आरटीआई करने की जरूरत नहीं है। और आप देखो, अवाम पे मेराज जिम्मेदारी दे रहा है और खुद अपनी जिम्मेदारी निभाने की पूरी कोशिश कर रहा है। दस दिन का वक्त आवाम को दे रहा हूं, सिर्फ इतना कि अपने घर में बैठकर आपने इनका काला चिट्टा निकाल कर लाना है और मुझे बताना है। मेरे पास तो है, लेकिन मुझे अब फील्ड में जाना पड़ेगा, कौन सा काम हुआ है कौन सा नहीं हुआ है। आपके वार्ड का अलग से नाम निकलेगा, उसको आपने खाली स्क्रीनशॉट मार के भेजना है, मुझे आप भेजिए और उसके बाद हम इनको दिखाएंगे।